कई राजों में बार से बिगड़े हालाद, यूपी भाजपा में जारी है अंतर कलग नमस्कार मैं हुरुपाली पर वेर आप देख रहें वेब दुने की खास पेशकश डबली डिनाओ जिसमें बात करेंगे सप्ता फर किस सुर्ख्यों की कलग अंदाज कुछ समय पहले लोग पानी के लिए त्राही त्राही कर रहे थे लेकिन अब हालाद उलट हो गए है अब लोग पानी से त्राही त्राही कर रहे है गुजरासरेकर महराष्टे हिमाचल प्रदेश उतराखन मद्यप्रदेश दिल्ली करनाटक तमिलाडो समेत अन्य कई राज्रों में कई इलाकों में लोग भारी बारिश के चलते परिशान है असमे बाड की सिती में सुधार हुआ है लेकिन इस समय गुजरात में सबसे जादा बुरिश सिती है बडोद्रा के बाद अब नवसारी और सूरत में शहर के कई इलाके पानी में डूब गए है सडके नदी में तब्दील हो गई है सडकों पर नावे नजर आ रही है डांग जिले में हुई भारी बारिश के कारण पूर्णा नदी खत्रे की निशान के उपर बह रही है नवसारी में बाड का पानी घुश गया है गुजरात के बडोद्रा सूरत भरूच और आनन जीलो में भारी बारिश के कारण सामाने जन जीवन अस्तविस्त हो गया है कुझ जगों पर स्कूल वा कॉलेज में आवकाश खोशित करना पड़ा वरुद्रा में 24 घंडे में 13 इंच बारिश हो गई बाड में करोडो रूपय का नुकसान हो आ है जबकि मानसुन के दोरान 100 से जज़ाता लोगों की मौध हो चुकी है महराष्ट के पूने और मुंबई में भारी बारिश के कारण हालाद बिगड़ गए पूने शहर में मुसलाधार बारिश के बाद सीहंगड रोड और नदी तट से सटे अन्य इलाकों में बाड आने के बाद ब्रहस्पतिवार को करीब 400 लोगों को सुरक्ष स्थानों पर पहुचाया गया निजले इलाकों में स्थिव कई हाउसिंग सुसाइटी और घरों में पानी घुस गया कारे और दोपईया वहान पानी में डूप रहे पुणे में भारी बारिश की चिताउने की मंदेनेजर जिली के अधिकांश हिस्तों में स्कूल और कॉलिशों में छुट्टी घोशित कर दी गई पुणे के शिवाजी नगर में पिछले चाचट वर्ष में जुलाई में तीसरी बार सबसे अधिक बारिश हुई कल्याण में बदलापूर, बैराज, जामबुल बांध, मोहने बांध और उलास नदी का जलस्तर खत्रे की निशान से उपर पहुँच गया मुंबे और उसके उपनगरों में भारी बारिश के करण कुचिराकों में सड़कों पर जल भराओ हो गया इसके चलते यातायत बादित हुआ और लोकल ट्रेंज सेवा प्रभावित हुई लगातार बारिश के करण विहार और मोदक सागर शीले उफान पर है मीठी नदी कावी जलस्तर बढ़ गया, मुंबे में 25 जुलाई को कम से कम 11 उड़ाने रद्द कर दी गई और दस उड़ानों को आसपास के हवाई उड्यों की और परिवर्तित किया गया उतराखन के मद महेश्वर पैदल मार्क पर भारी बारिश के चलते पुल बहा गया इससे 106 परियाटक फस गया हाला कि उन्हें सुरक्षत निकाल लिया गया हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश के कारण कई सडके बंद हो गई मौसम विभाग ने 28 जुलाई तक के लिए यलो अलड शारी किया है दक्षिनी राज कनाटक में अधिकांश बांध पिछले कुछ दिनों से प्रमुक नदियों के जलगरण शेत्रों में हो रही मुस्लाधार बारिश के कारण लबालब भर गया है पश्चिमी विघाट के तटिये और मलनाड शेत्र में पिछले 15 दिनों से लगातार हो रही बारिश के कारण यहां से निकलने वाली कई नदिया उफ़ान पर है लोग सबच उना के बाद उत्तर प्रदेश भाजपा की अंतर कला खुलकर सामने आ गई है पिछले दिनों डिप्टिस सीम केशव मौरे और भाजपा दिक्ष जेपी नडड़ा के मिश दिल्ली में हुई मुलाकात के बाद परोक शरूप से मुख्यमंतर योगी आदितिनात के किलाफ मोर्चा खोल दिया योगी की बैठकों से मौरे ने दूरी बनाली वहीं दूसरे डिप्टिस सीम ब्रजेश पाठक भी योगी की लखनों बैठक में नहीं पहुच रहे बोरे लगातार पार्टी के सहयोगी दलों के नेताओं मंतरी और नेताओं से मिल रहे है और इन मुलाकातों को भले ही सौजन ने भेड़वताय जा रहा हो लेकिन इसे सरकार और संगटिन के भी शक्ति प्रदर्शन के तार पर भी देखा जा रहा है दूसरी और राज़ा में दस सीटों पर होने वाले उप्चनाओ को लेकर लखनाओं में भाजपा मुख्याले में पार्टी अधिक्ष भूपेंद्र चोधरी की बैठक में दोनों डिप्टी सीएम तो शामिल हुए लेकिन मुख्यबंदरी योगी नहीं पहुचे उनके बारे में कहा गया कि उनका पहले सी कारेकरम प्रस्तावित था राज़ा में परिवर्टन के अठकलों के बीच पार्टी अधिक्ष भूपेंद्र चोधरी ने प्रदीश सीएम बदलने की बात से साफ इंकार किया इस भी समाजवादी पार्टी ने भी इस विवात कोई हगेकर हवा देनी की कोशिश की मौनसुन ओफर सो विधायक लाओ सरकार बनाओ राज़ा में जारी आपसी खीशतान के बीच योगी भी लगातार विधायकों के साथ बैठक कर रहे है कुछ समय पहले योगी से टेडे चल रहे है मंतरी संजेनी शाद ने भी इस दोरान योगी से मुलाकात किये और उन्हें अपना मार्ग दर्श बताया योगी सबसे एहम मुलाकात पलवी पटेल की रही जिन्होंने सिराथों सीट पर कैशाओं मौरे को विधानसवाट चुनाओं में शिकंस दी पलवी की पैट्री अपनी बहन और केंद्रिय मंतरी अनूपरिया पटेल के साथ भी नहीं बैठती अनूपरिया पिछले कुछ दिनों से योपी सरकार की लगातार आलोशना कर रही है। तो आपस कि बूल्डोजर वार चल रहा है दली के दरबार U.P के अंतरकलर को सुलहम में बदल पाता है या नहीं यह तो वक्त ही बताएगा लेकिन फिलहाल योगी किसी भी सूरत में कमजोर नजर नहीं आ रहे हैं लेकिन उप्चिनाओ की दस सीटों पर यदि परिणाम पार्टी के अनुकुल नहीं आते हैं तो इसमें कोई संदेहने की योगी के लिए आने वाला समय मुश्किल भरा होगा यदि उन्हें उप्चिनाओ में अपेक्षित सफलता मिलती है तो वे राज्य में और ताकतवर बंद करूं भरेंगे अब खबरे संक्षेप में जमु कश्मिर के कुपवाड़ा में पाकिस्तानी बैटनी किया चौकी पर हमला एक जवान शहीद एक गुस पेठिये को मार गिराया उत्रप्रदेश, मध्यप्रदेश, 36 गड़, ओडिसा, गुजरात, उत्राखंड और अरुनाचल प्रदेश में अगनी वीरो को पुलिस और राज्य सशस्त्र बल भड़ती में मिलेगा अरक्षन असम का मोई दम युनेस्को की विश्ववी धरो हर सुचि मेशा में सुप्रिम कोर्ट का योगी सरकार को जटका का वड़यात्रा मार्क की दुकानों पर नहीं लगेगी नेम प्लेट सांस्कृतिक संपदा की अवे तसकरी को रोकने और पुरातन वस्तोग को उनके मून स्थान पर लोटाने के लिए भारत अमेरिका की बीच पहला सांस्कृतिक संपदा समझ होता नीट पेपर लिग मामले में सुप्रीम कोट ने खारिस किया अचिका कहां दुबरा परिक्षा के गंबीर होंगे परिणाम एंड ये ने संसोधित परिक्षा परिणाम जारी किया अब 17 ही बेचे टोपर राष्टपती भवन में दर्बार हॉल का नाम बदल कर हुआ गंटंत्रमंडप अशोक हॉल अब अशोक मंडप के नाम से जाना जाएगा ये थी वेब दुनिया की खास पेशकश डबली डिनाओ अगले सब्ता की सुर्ख्यों के साथ फिर हाजिर होंगे नमस्कार